तो दोस्तों आज 27 अप्रैल 2023 एज पर कमिटमेंट मैं लेके आया हूं Wipro की क्वार्टर फोर का रिजल्ट, साथ में BUYBACK की नोटिस को लेके। तो दोस्तों एक एक करके देखेंगे। सबसे पहले कंपनी इस बार क्वार्टर फोर में कैसा परफॉर्म किया, क्या मार्केट का जो एस्टिमेट था उसको बीट कर पाया या नहीं कर पाया, और सबसे बड़ा दोस्तों जो ट्विस्ट है वो BUYBACK में है। कल अगर Wipro के शेयर में तेज़ी देखने को मिला वो बेसिकली BUYBACK की वजह से ही देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपके सामने मैंने शेयर कर रहा हूँ Wipro की क्वार्टर फोर की कंसोलिडेट फाइनेंशियल रिजल्ट, जैसे कि आप अब देख सकते हो। और एक चीज़ यहाँ पे थोड़ा नोटिस करना कि यहाँ पे जितने भी नंबर्स है सारे इन मिलियंस के फिगर पे है और मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बताऊंगा ताकि आपको सुनने और समझने में ईजी हो जाए, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो तीन अलग-अलग क्वार्टर का रिजल्ट है। यहाँ पे करंट क्वार्टर यानी मार्च 23 का रिजल्ट, उसके ठीक पास दिसंबर 22 का रिजल्ट मतलब लास्ट क्वार्टर, और ये हो गया आपका लास्ट ईयर मतलब मार्च 22 का रिजल्ट। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कंपनी इस बार टोटल इनकम कितना जनरेट कर पाया। तो जैसे कि आप देख सकते हो Wipro लिमिटेड की क्वार्टर फोर पे टोटल इनकम या टोटल रेवेन्यू जो आया है 23,835 करोड़ रुपए। ध्यान देना ये पूरा फिगर इन मिलियन पे है और मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बता रहा हूँ। लास्ट क्वार्टर की बात करें दिसंबर 22 पे ये फिगर था 23,867 करोड़ रुपए। यानी अगर देखा जाए दोस्तों हल्का सा गिरावट देखने को मिला या आप बोल सकते हो कि एकदम फ्लैट है, मतलब कोई बहुत बड़ा यहाँ पे गिरावट देखने को नहीं मिला और कोई बहुत बड़ा जंप भी देखने को नहीं मिला, थोड़ा सा ही हमें कमजोरी देखने को मिला क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। लास्ट ईयर की बात करें मतलब मार्च 22 में ये फिगर था 21,362 करोड़ रुपए। ध्यान देना ईयर ऑन ईयर बेसिस पे काफ़ी शानदार हमें जंप देखने को मिला। फिर भी मार्केट का जो एस्टिमेट था करीब करीब 13 से 14% के आसपास जंप हो सकता है रेवेन्यू के अंदर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, उसको इस बार बीट नहीं कर पाया। यानी ओवरऑल अगर हम बात करें टोटल इनकम के मामले में Wipro quarter on quarter basis पे फ्लैट है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे थोड़ा सा हमें जंप देखने को मिला, जो कि पहले से एक्सपेक्टेशन था, मतलब मार्केट का एक्सपेक्टेशन थोड़ा सा ज़्यादा था, बट ईयर ऑन ईयर पे जो ग्रोथ होगा ये सबको ही मालूम था। टोटल एक्सपेंसेस की बात करें मतलब इस बार कितना खर्चा हुआ, तो यहाँ पे दोस्तों काफ़ी हद तक इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिला। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो इस बार यानी क्वार्टर फोर पे कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस यानी खर्चा हुआ है 19,817 करोड़ रुपए, जो कि लास्ट क्वार्टर पे दिसंबर 22 में ये फिगर था 19,894 करोड़ रुपए। यानी अगर हम बात करें कंपनी का जो क्वार्टरली रेवेन्यू के अंदर ड्रॉप देखने को मिला उससे थोड़ा सा ज़्यादा ड्रॉप हमें एक्सपेंसेस के अंदर देखने को मिला, तो ये एक बहुत पॉजिटिव पार्ट है। लास्ट ईयर की बात करें मतलब मार्च 22 में Wipro लिमिटेड की टोटल एक्सपेंसेस का नंबर था 17,628 करोड़ रुपए। यानी अगर हम बात करें रेवेन्यू के मामले में जैसे हमें जंप देखने को मिला ठीक वैसे ही दोस्तों हमें एक्सपेंसेस भी बढ़ता हुआ नजर आया, ठीक है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। अब चलिए सीधा नीचे चल के देख लेते हैं टैक्स वगैरह बनने के बाद एट द एंड कितना प्रॉफिट कंपनी जनरेट कर पाया, यानी प्रॉफिट फॉर द पीरियड, जैसे कि आप अब देख सकते हो। तो इस क्वार्टर की अगर हम बात करें यानी क्वार्टर फोर मार्च 23 में Wipro लिमिटेड का टोटल नेट प्रॉफिट का नंबर आया है तीन हज़ार नौ तीन हज़ार तिरानवे करोड़ रुपए। ध्यान देना ये पूरा का पूरा फिगर मिलियंस पे है और मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बता रहा हूँ। तीन हज़ार तिरानवे करोड़ रुपए कंपनी का नेट प्रॉफिट आया है, जो कि लास्ट क्वार्टर में ये फिगर था तीन हज़ार पैंसठ करोड़ रुपए। तो जिस वजह से आप देख सकते हो कि एक्सपेंसेस के अंदर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे थोड़ा सा ड्रॉप हुआ, जिस वजह से कंपनी का जो मार्जिन है वो थोड़ा इंप्रूव हुआ, जिस वजह से देखिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे थोड़ा सा हमें गेन देखने को मिला, थोड़ा सा ही गेन देखने को मिला, बहुत ही कम। लास्ट ईयर की अगर हम बात करें, ऑफकोर्स लास्ट ईयर पे कंपनी का रेवेन्यू जरूर यहाँ पे कम हुआ था, बट कंपनी का जो एक्सपेंसेस था वो काफ़ी कम था, यानी मार्जिन अल्टीमेटली काफ़ी हाई था। तो जिस वजह से लास्ट ईयर पे देखिए कम रेवेन्यू जनरेट होने के बावजूद भी कंपनी का नेट प्रॉफिट आया था तीन हज़ार बिरानवे करोड़ रुपए। यानी अगर हम बात करें इस बार क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे नेट प्रॉफिट के अंदर थोड़ा जंप हुआ, और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करें तो सिर्फ और सिर्फ एक करोड़ के आसपास ही आपको जंप देखने को मिला। यानी ओवरऑल अगर हम बात करें नेट प्रॉफिट वो एकदम फ्लैट है, मतलब एकदम सपाट, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी कोई बहुत बड़ा ग्रोथ नहीं, even year on year basis पे भी कोई बहुत बड़ा ग्रोथ देखने को नहीं मिला। तो जिस वजह से मैं आपको बोल रहा था शुरू में कि अल्टीमेटली जो ट्विस्ट है वो BUYBACK के ऊपर है, तो वहाँ पे आपको अच्छे से समझना चाहिए। तो देखिए अभी अगर हम बात करें अर्निंग पर शेयर, तो यहाँ पे basic and diluted earning per share almost flat है, same to same net profit की तरह, जैसे कि आप देख सकते हो बेसिक है 5.61 और डायलूटेड है 5.60, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे थोड़ा सा गेन देखने को मिला, ऑलमोस्ट फ्लैट। और ईयर ऑन ईयर बेसिस बात करें यहाँ पे थोड़ा सा हमें ड्रॉप भी देखने को मिला। अब चलिए थोड़ा सा हम नीचे चल के देख लेते हैं सेगमेंट वाइज कहाँ से कितना रेवेन्यू जनरेट करके आया है इस बार Wipro लिमिटेड का। जो चीज़ मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि जोनल मतलब मेन जो रेवेन्यू आता है दोस्तों, मेन जो रेवेन्यू सोर्स ये अकेले Wipro का नहीं, आप उठा के देख सकते हो टीसीएस की बैलेंस शीट, आप उठा के देख सकते हो Infosys की बैलेंस शीट या एचसीएल की बैलेंस शीट, वहाँ पे आपको सेम टू सेम ऑलमोस्ट यहाँ पे सिमिलर देखने को मिलेगा। जो मेन जो रेवेन्यू सोर्स है वह है अमेरिका, मतलब यूएसए, उसके साथ साथ यूरोप, उसके बाद एंटायर वर्ल्ड, ठीक है। तो आप देख सकते हो अमेरिकाज वन से टोटल रेवेन्यू इस बार कंपनी का आया है छः हज़ार छः सौ तैंतालीस करोड़ रुपए, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे ड्रॉप हुआ बट ईयर ऑन ईयर पे गेन देखने को मिला। अमेरिकाज टू की बात करें, यहाँ पे भी सेम टू सेम देखिए सात हज़ार छप्पन करोड़ का टोटल रेवेन्यू आया है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ड्रॉप, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे गेन हुआ। यूरोप की बात करें, यहाँ पे दोस्तों दोनों ही सेगमेंट पे हमें गेन देखने को मिला। टोटल छः हज़ार सात सौ छप्पन करोड़ का रेवेन्यू आया है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी जंप हुआ और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी जंप देखने को मिला। सेम टू सेम चीज़ आप देख सकते हो, जो कि बाकी जो एंटायर वर्ल्ड है यहाँ पे भी देखिए, जो कि ईयर ऑन ईयर बेस पे भी यहाँ पे गेन देखने को मिला और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी गेन देखने को मिला। तो अल्टीमेटली अगर हम बात करें कंपनी का जो इस बार रिजल्ट तो मुझे काफ़ी फ्लैट लगा, मतलब कोई बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं आप बोल सकते हो और ख़राब तो नहीं बोल सकते हो ऑफकोर्स, क्योंकि लास्ट कुछ क्वार्टर में तो रिजल्ट और भी ज़्यादा ख़राब था। एटलीस्ट बहुत ज़्यादा जो ड्रॉप हो रहा था लास्ट दो तीन क्वार्टर में वो हमें देखने को नहीं मिला। तो कहीं ना कहीं दोस्तों मुझे लगता है कि एकदम फ्लैट रिजल्ट। अब चलिए देख लेते हैं कि BUYBACK के ऊपर चल के कि BUYBACK के अंदर जो असली ट्विस्ट है जो मैं आपको बोल रहा था।
हम आ चुके हैं न्यूज़ के ऊपर, बाईबैक की न्यूज़। जैसे कि आप, आप देख सकते हो headline, Wipro announces 12,000 crore share buyback. जी हाँ दोस्तों, कोई एक दो करोड़ या हज़ार दो हज़ार करोड़ नहीं, सीधा सीधा बारह हज़ार करोड़ यहाँ पे बाईबैक का कंपनी अनाउंसमेंट कर दिया। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये टेंडर रूट से बाईबैक होगा। और जिन लोगों को नहीं मालूम कि टेंडर रूट क्या है, ओपन मार्केट रूट क्या है, उनके लिए मैं बता के रखना चाहता हूँ। लास्ट ईयर जब Infosys बाईबैक का अनाउंसमेंट किया था, बाईबैक में प्राइस था कितना, 1850, 1850, ये ओपन मार्केट के रूट में बाईबैक था। तो जिस वजह से शेयर के अंदर कोई बहुत ज़्यादा यहाँ पे मोमेंटम देखने को नहीं मिला था। बात यह कि टेंडर रूट पे, टेंडर रूट पे जब कोई कंपनी बाईबैक करता है तो वो एक फिक्स प्राइस होता है। मतलब जो यहाँ पे Wipro डिक्लेयर किया 445, मतलब चाहे शेयर चले नीचे साढ़े तीन सौ, चाहे नीचे शेयर चले 400, चाहे शेयर चले 410, तो Wipro का जो प्रोमोटर है चार सौ पैंतालीस रुपये पे ही यहाँ पे बाईबैक करेगा। तो ये होता है टेंडर बाईबैक। तो टेंडर बाईबैक में हमेशा हमने देखा जो शेयर चलता है वो ऑफकोर्स प्रीमियम वैल्यूएशन में लाया जाता है बाईबैक हमेशा। तो जिस वजह से जो बाईबैक का जो प्राइस रखा जाता है उसके आस पड़ोस में पहुंच जाता है। और ये कोई छोटा मोटा बाईबैक नहीं, ध्यान से देखना, Wipro का जो मार्केट कैप है उसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें 4.91% जो प्रोमोटर अपना स्टेक ओपन मार्केट के थ्रू या सॉरी टेंडर रूट के थ्रू यहाँ पे बाईबैक करेगा, मतलब अपना जो प्रोमोटर का स्टेक है वो इंक्रीज करेगा। और Wipro कोई छोटे मोटे कंपनी भी नहीं है, आपको तो अच्छे से मालूम होगा। 4.91% प्रमोटर स्टेक दोस्तों यहाँ पे इंक्रीज होगा। तो एक बहुत बड़ी बात है। ये हो गया बाईबैक का टोटल जानकारी। जैसे कि आप देख सकते हो बारह हज़ार करोड़, फिर भी एक बार मैं आपको रिपीट करके देता हूँ, टोटल बाईबैक का साइज बारह हज़ार करोड़, इसमें जो प्राइस रखा है 445, जो कि आज की डेट पे जो शेयर क्लोजिंग दिया उससे काफ़ी हाई लेवल पे टेंडर रूट पे होगा। ये तीन पॉइंट। नीचे की तरफ अगर हम बात करें टोटल जो बाईबैक मतलब जो नंबर ऑफ इक्विटी शेयर करेगा ये टोटल नंबर है, उसके साथ साथ जो यहाँ पे परसेंटेज ऑफ बाईबैक होगा, मतलब जो अपने प्रोमोटर का स्टेक 4.91%। आज की डेट पे दोस्तों कोई भी एक्स डेट या रिकॉर्ड डेट ये बाईबैक का डिक्लेयर नहीं करेगा। वो आगे चल के लगभग एक से डेढ़ महीने के भीतर भीतर कंपनी और एक नोटिस सेंड करेगा। उस नोटिस में दोस्तों बाईबैक का एक्स डेट क्या होगा, रिकॉर्ड डेट क्या होगा, सब कुछ डिटेल में मेंशन कर देगा। होपफुली आपको अच्छे से समझ आ गया। अब बात करेंगे दोस्तों आज की डेट पे मतलब मार्केट का जो एस्टिमेट था उसको अनफॉर्चुनेटली Wipro बीट नहीं कर पाया। मार्केट का एस्टिमेट था कि रेवेन्यू के अंदर एटलीस्ट 13% के ऊपर तो जंप होना चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं, poll of brokerage has estimate the consolidated revenue of the tech major लगभग 23,505 करोड़ का एस्टिमेट था, ऑलमोस्ट 13% ईयर ऑन ईयर पे जंप का। अनफॉर्चुनेटली इसको बीट नहीं कर पाया। आज की डेट पे Wipro का जो ईयर ऑन ईयर बेस पे ग्रोथ देखने को मिला रेवेन्यू के अंदर सिर्फ और सिर्फ 11% के आसपास, जो चीज़ मैं आपको शुरू में ही बोल रहा था। तो कहीं ना कहीं देखिए इसका इंपैक्ट से ज़्यादा मुझे लगता है कि कल बाईबैक का इंपैक्ट सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान से सुनना, ठीक है, Wipro लिमिटेड Infosys लिमिटेड की तरह इंडियन मार्केट के साथ साथ यूएस मार्केट के ऊपर भी लिस्टेड है। मतलब कल सुबह सुबह यूएस इंडियन मार्केट में तो उसका इंपैक्ट देखने को जरूर मिलेगा, बट आज रात पे दोस्तों जैसे यूएस मार्केट ओपन होगा उसका इंपैक्ट आपको इंस्टेंटली देखने को मिल जाएगा यूएस मार्केट का जो Wipro लिमिटेड एडीआर वर्जन है वहाँ पे। तो मैं सबको रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। जब भी यहाँ पे यूएस मार्केट ओपन होगा आज रात साढ़े दस बजे वाली वीडियो पे उसका अपडेट भी मैं आपको सारे जानकारी के साथ दे दूंगा। एफ एस डी एस का डेटा, ग्लोबल मार्केट का अपडेट, Wipro लिमिटेड एडीआर का अपडेट, कल किस तरह मूव कर सकते हो उसके ऊपर बेस करके मैं आपको सारे जानकारी दे दूंगा, ठीक है। चैनल के साथ जुड़े जरूर रहना। तो फिलहाल मुझे लगता है कि Wipro की शेयर के अंदर कल तेज़ी होना चाहिए because of tender route पे ये BUYBACK अनाउंसमेंट किया, वो भी काफ़ी हाई प्रीमियम वैल्यूएशन पे, ठीक है। तो अब देखना ये होगा कि कल किस तरफ जाएगा और उसके साथ साथ क्या 400 का जो इंपॉर्टेंट लेवल है उसको ब्रेक कर पाएगा या नहीं। आज तो फिलहाल मार्केट थोड़ा बहुत यहाँ पे वॉलेटाइल भी था और शेयर भी ऑलमोस्ट फ्लैट क्लोजिंग दिया। फिलहाल दोस्तों अगर आपको कोई डाउट्स वगैरह है कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। इस वीडियो के यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ, मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।